Welcome to Student Success by JS Dhanju. आज है जनवरी सेकेंड 2021। इस ईयर में ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है। So happy new year to all family members of Student Success YouTube channel. Students, जैसे कि आप जानते हो कि कंप्यूटर एमसीक्यूज की सीरीज चल रही है, जिसका हम पार्ट 31 आज डिस्कस करेंगे। जो स्टूडेंट्स नए हैं मैं उन सब के लिए बता दूं कि इससे पहले हम MS Word and MS Excel के एमसीक्यूज की सीरीज कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम MS PowerPoint के एमसीक्यूज की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका हम सेट नंबर 1 आज डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, मैं आप सबको बता दूं कि आप चाहे किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, banking clerk, SSC, computer operator, data entry operator, patwari, railways etcetera, तो ये लेक्चर आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। हर सेट में मैं आपके साथ प्रीवियस ईयर्स के 20 क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। आप पूरा वीडियो बड़े ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। Let's start with question number 1. To start Microsoft PowerPoint application, Microsoft PowerPoint application को स्टार्ट करने के लिए आप क्या करोगे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। सबसे पहले आप स्टार्ट पे क्लिक करोगे, उसके बाद आप रन कमांड बॉक्स ओपन करोगे और उसके बाद रन कमांड बॉक्स में आप पावर पी एन टी टाइप करोगे एंड then enter press करोगे। तो उसके बाद आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट पावरपॉइंट की एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। ये देखिए, जैसे आपने स्टार्ट पे क्लिक किया एंड रन टाइप किया एंड then enter press करने के बाद आपके सामने रन कमांड बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहां पे आप टाइप करोगे power P N T and then enter press करोगे तो ये आपके सामने एक पावर पॉइंट एप्लीकेशन ओपन हो गई है। रन कमांड बॉक्स ओपन करने के लिए आप Windows plus R shortcut key भी यूज कर सकते हो। Next question, to start slide show of a presentation in latest version. Latest version में स्लाइड शो प्रेजेंटेशन स्टार्ट करने के लिए आप कौन सी की प्रेस करोगे? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि latest version of MS Office कौन सा है। तो latest version of MS Office 2019 चल रहा है। इसमें स्लाइड शो चलाने के लिए आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिलेंगी। तो स्लाइड शो चलाने के लिए आप कौन-कौन सी ऑप्शंस यूज कर सकते हो? तो इसका करेक्ट आंसर है Option D, both A and B. आप पावर पॉइंट एप्लीकेशन में स्लाइड शो चलाने के लिए शॉर्टकट की F5 use कर सकते हो और सेकंड ऑप्शन है आप स्लाइड शो मेन्यू में जाओगे और वहां से फ्रॉम बिगनिंग वाली ऑप्शन को यूज करोगे। ये देखिए, जैसे ये आपके सामने एक प्रोजेक्ट की प्रेजेंटेशन ओपन है, हम इसका स्लाइड शो चलाने के लिए F5 की प्रेस करते हैं तो ये देखिए, ये आपके सामने एक प्रेजेंटेशन का स्लाइड शो ओपन हो गया है। अब आप माउस की हेल्प से नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड देख सकते हो। सेकंड ऑप्शन है कि आप यहां से स्लाइड शो वाले मेन्यू पे जाओगे और आफ्टर that यहां से ये फर्स्ट वाली ऑप्शन चूज करोगे फ्रॉम बिगनिंग, then आपके सामने स्लाइड शो स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आपको क्वेश्चन आए कि आप स्लाइड शो स्टार्ट करना चाहते हो करंट स्लाइड से, तो आप कौन सी ऑप्शन चूज करोगे? इसके लिए आप from current slide option choose करोगे। अब यहां से एक और क्वेश्चन अराइज होता है कि अगर आप करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करना चाहते हो तो उसके लिए शॉर्टकट की कौन सी यूज होगी? तो उसके लिए शॉर्टकट की शिफ्ट प्लस F5 use होती है। ये देखिए, मैंने करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट किया शिफ्ट प्लस F5 की प्रेस करने के बाद। तो बिगनिंग से स्लाइड शो स्टार्ट करने के लिए शॉर्टकट की F5 use होती है और अगर आप करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करना चाहते हो तो शिफ्ट प्लस F5 की यूज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको एक चीज बताना चाहूंगा कि गवर्नमेंट एग्जाम की प्रेपरेशन करते करते कई बार स्टूडेंट्स निराश हो जाते हैं, तो मैं उन सब स्टूडेंट्स के लिए अपने इस चैनल पे मोटिवेशनल लेक्चर्स भी लेकर आता रहता हूं। आपको उन मोटिवेशनल वीडियोस से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो अभी मैंने थोड़े दिन पहले एक वीडियो अपलोड की है, कहानी एक पेंटर की, जो कि मोटिवेशनल स्टोरी है एक पेंटर की। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी तो आप यहां पे राइट कॉर्नर में एक आई बटन आएगा, आप उस पर क्लिक करके वह वीडियो भी देख सकते हो। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन एंड एंड स्क्रीन में भी डाल दूंगा। किसी भी काम को करने के लिए मोटिवेशन की जरूरत होती है, तभी तो कहते हैं मंजिल उन्हीं को मिलती है जो निरंतर चलते हैं, because consistency is the key to success. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which shortcut key inserts a new slide in current presentation? अगर आप करंट प्रेजेंटेशन में न्यू स्लाइड इंसर्ट करना चाहते हो तो आप कौन सी शॉर्टकट की यूज करोगे? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, control plus M shortcut key. ये आपके सामने ये लेफ्ट साइड पे ये आपको स्लाइड्स नजर आ रही हैं। अगर आप यहाँ पे कोई और स्लाइड एंटर करना चाहते हो तो आप कौन सी शॉर्टकट की प्रेस करोगे? Control plus M.
ये देखिए, एक न्यू स्लाइड आपके सामने आ गई है। आप सेम काम यहाँ पे होम टैब पे जाके न्यू स्लाइड ऑप्शन को चूज करने के बाद भी कर सकते हो। ये देखिए, ये आपके सामने एक न्यू स्लाइड इंसर्ट हो गई है। न्यू स्लाइड ओपन करने के लिए आप यहाँ पे लेफ्ट साइड पे किसी भी स्लाइड पे राइट क्लिक करोगे और इस शॉर्टकट मेन्यू में से न्यू स्लाइड ऑप्शन को चूज करोगे तो ये देखिए एक और स्लाइड इंसर्ट हो गई है। तो आप तीन मेथड से न्यू स्लाइड इंसर्ट कर सकते हो, शॉर्टकट की की हेल्प से और राइट क्लिक करने के बाद शॉर्टकट मेन्यू वाली ऑप्शंस में से। Next question, slide sorter of PowerPoint is available on dash menu. तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि स्लाइड शॉर्टर है क्या चीज। तो स्लाइड शॉर्टर क्या है? स्लाइड शॉर्टर एक व्यू है। तो स्लाइड शॉर्टर एक व्यू है, ये कौन से मेन्यू में आएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, व्यू मेन्यू। ये देखिए, ये आपके सामने एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है। आप व्यू मेन्यू पे जाके प्रेजेंटेशन व्यूज देख सकते हो। Normal, outline view, slide sorter, notes page, reading view and one more slide show को भी हम व्यू में काउंट कर सकते हैं। तो मैं यहां से स्लाइड शॉर्टर व्यू चूज करता हूं। तो ये देखिए, ये आपके सामने सभी स्लाइड्स के शॉर्ट शॉर्ट व्यूज आ गए हैं। Next question, which feature will you use to apply motion effects in between a slide exits and another enters? उन इफेक्ट्स को हम क्या बोलते हैं जो एक स्लाइड के जाने और नई स्लाइड के आने पे आते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, स्लाइड ट्रांजिशन। जब भी कोई स्लाइड चेंज होती है तो आप स्लाइड ट्रांजिशन की हेल्प से इफेक्ट्स लगा सकते हो। ये देखिए, जैसे ये आपके सामने एक स्लाइड शो है, अगर आप चाहो तो ये जैसे स्लाइड चेंज हो रही हैं तो इनके इन बिटवीन आप कुछ इफेक्ट्स दे सकते हो, तो उन्हें हम बोलते हैं स्लाइड ट्रांजिशन। तो मैं आपको यहां से फर्स्ट स्लाइड के बाद एक इफेक्ट देके दिखा देता हूं। स्लाइड ट्रांजिशन इफेक्ट अप्लाई करने के लिए आप यहां से ट्रांजिशंस वाले मेन्यू पे जाओगे और यहां से कोई भी ट्रांजिशन आप यूज कर सकते हो। जैसे मैं ये वाली ऑप्शन चूज करता हूं एंड नेक्स्ट स्लाइड पे मैं कोई और ऑप्शन यूज कर लेता हूं। तो ये देखिए, जैसे मैंने अब स्लाइड शो चलाया तो ये आपके सामने एक इफेक्ट आया। मैं नेक्स्ट स्लाइड चलाता हूं तो ये देखिए कोई और इफेक्ट आ रहा है। तो इसे हम बोलते हैं स्लाइड ट्रांजिशन।
Next question, what lets you to create new presentation by selecting readymade font colour and graphics effects? तो किस चीज की हेल्प से आप readymade font colour and graphics effects जो है वो देख सकते हो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, design template. Design template एक थीम्स की तरह होते हैं। जैसे आप मोबाइल में कोई थीम चेंज कर लेते हो तो फॉन्ट कलर चेंज हो जाता है या वहां के ग्राफिक इफेक्ट्स चेंज हो जाते हैं। जैसे इस प्रेजेंटेशन में हम डिजाइन टेम्पलेट चेंज करना चाहते हैं तो हम यहां से डिजाइन मेन्यू पे जाएंगे और यहां से कोई भी टेम्पलेट यूज कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये आपके सामने टेम्पलेट्स आ रहे हैं। तो इस तरह से आप कोई भी टेम्पलेट चूज कर सकते हो। Next question, which command will you use in PowerPoint if you need to change the colour of different objects without changing content? अगर आप प्रेजेंटेशन ऑब्जेक्ट्स का कलर चेंज करना चाहते हो विदाउट चेंजिंग कंटेंट तो आप कौन सी ऑप्शन यूज करोगे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, कलर स्कीम। ये देखिए, जैसे आपने यहां पे डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स यूज किए हैं और आप इनकी कलर स्कीम चेंज करना चाहते हो तो आप डिजाइन टैब में जाके यहां से कलर्स वाली ऑप्शन चूज करोगे और यहां से आप कोई भी कलर स्कीम चूज कर सकते हो। तो ये देखिए, ये आपके सामने कलर स्कीम चेंज हो गई है। Next question, what PowerPoint feature will you use to apply motion effects to different objects of a slide? PowerPoint में यूज्ड ऑब्जेक्ट्स को अगर आप कोई मोशन इफेक्ट देना चाहते हो तो आप कौन सी ऑप्शन यूज करोगे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, एनिमेशन स्कीम। ये देखिए, जैसे आपके सामने ये कुछ ऑब्जेक्ट्स नजर आ रहे हैं, आप इन पे डिफरेंट मोशन इफेक्ट्स देना चाहते हो तो आप यहां से एनिमेशन टैब पे जाओगे और यहां से कोई भी इफेक्ट चूज कर सकते हो। जैसे मैं यहां से ये वाले ऑब्जेक्ट पे ये इफेक्ट लगाता हूं, इस ऑब्जेक्ट पे मैं कोई और इफेक्ट लगा देता हूं। तो ये देखिए, जब मैं स्लाइड शो स्टार्ट करूंगा तो ये आपके सामने अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पे अलग-अलग इफेक्ट्स नजर आएंगे। Next question, which of the following section does not exist in a slide layout? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, एनिमेशंस। तो इस प्रेजेंटेशन में जैसे आप यहां से न्यू स्लाइड लेआउट चूज करते हो तो यहाँ पे आप टाइटल दे सकते हो, यहाँ पे आप कोई भी लिस्ट दे सकते हो। तो यहाँ से आप कोई table, chart, smart object, picture या वीडियो भी इंसर्ट कर सकते हो। लेकिन स्लाइड लेआउट में एनिमेशंस की ऑप्शन अवेलेबल नहीं होती। Next question, PowerPoint presentations are widely used as. तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस को कैसे यूज किया जा सकता है? टीचर्स अपने आउटलाइन नोट्स के लिए पावर पॉइंट को यूज करते हैं, स्टूडेंट्स प्रोजेक्ट प्रेजेंटेशन के लिए पावर पॉइंट को यूज करते हैं, एंड कम्युनिकेशन ऑफ प्लानिंग के लिए बिजनेसमैन भी इसे यूज करते हैं। सो, इसका करेक्ट आंसर है option D, all of above. Next question, dash controls all the main slide control tasks for your presentation. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, टास्क पेन। ये देखिए, जैसे रिव्यू मेन्यू पे जाके यहां से स्पेलिंग वाले ऑप्शन को चूज किया गया तो ये आपके सामने एक टास्क पेन आ गया है। सिमिलरली डिफरेंट ऑप्शंस के डिफरेंट टास्क पेन आपको नजर आ सकते हैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में। ये देखिए, जैसे आप इंसर्ट टैब पे जाते हो और यहां से कमेंट पे क्लिक करते हो तो ये देखिए यहाँ पे कमेंट्स के लिए टास्क पेन आ गया है। तो टास्क पेन की हेल्प से आप स्लाइड्स में काफी कुछ चेंज कर सकते हो। Next question, which of the following pane is not available in task pane? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, वर्ड आर्ट। जैसे मैंने अभी बताया कि स्पेलिंग टास्क पेन होता है, न्यू कमेंट टास्क पेन होता है, सिमिलरली एनिमेशन टास्क पेन भी आप अपने आप करके देख सकते हो, लेकिन वर्ड आर्ट टास्क पेन जो है वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में अवेलेबल नहीं होता। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका आंसर वर्ड आर्ट है। ये देखिए, जैसे मैं यहां से इंसर्ट टैब वाली ऑप्शन चूज करता हूं और यहां से वर्ड आर्ट वाली ऑप्शन पे क्लिक करता हूं तो ये आपके सामने ये ऑप्शंस आ गई हैं, लेकिन यहां पे राइट साइड पे कोई टास्क पेन नहीं आया। जैसे ये एनिमेशन पेन का टास्क पेन आपको नजर आ रहा है। तो मैं यहां से जैसे कमेंट पे क्लिक करता हूं तो ये एक अनदर टास्क पेन आपके सामने आ गया है, लेकिन वर्ड आर्ट का टास्क पेन यहां पे अवेलेबल नहीं होता। तो अब आपको टास्क पेन के बारे में कंप्लीट पता चल गया होगा। Next question, how can you stop a slide show? अगर आप स्लाइड शो को स्टॉप करना चाहते हो तो आप कौन सी ऑप्शन यूज करोगे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, एस्केप की।
ये देखिए, जैसे आपके सामने ये एक प्रेजेंटेशन है, तो आप F5 की प्रेस करके स्लाइड शो ऑन कर लेते हो और उसके बाद अगर आप इस प्रेजेंटेशन को बंद करना चाहते हो तो आप कौन सी की यूज करोगे? एस्केप। मैं यहां से एस्केप की प्रेस करता हूं तो ये देखिए ये स्लाइड शो जो है वो बंद हो गया है। तो F5 की की हेल्प से आप स्लाइड शो ऑन कर सकते हो और अगर आप बंद करना चाहते हो उसी स्लाइड शो को तो एस्केप की प्रेस करोगे। Next question, a new presentation can be created from, तो इसका करेक्ट आंसर है option D, all of above. अगर आप कोई प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हो तो आप सिंपली ब्लैंक प्रेजेंटेशन से बना सकते हो, या फिर कोई एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन से भी बना सकते हो, या फिर डिजाइन टेम्पलेट की हेल्प से भी आप प्रेजेंटेशन बना सकते हो। Next question, which of the following statement is false? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, if you choose to select from pre-made slide layouts you can not delete the objects in the layout. इन सभी ऑप्शंस में से ये वाली ऑप्शन जो है वो रॉन्ग है, बाकी सारी करेक्ट हैं। तो मैं इसके बारे में आपको बता देता हूं। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आप स्लाइड लेआउट पे जाते हो तो यहां से आप कोई भी स्लाइड लेआउट चूज कर सकते हो। तो यहां से आप कोई भी ऑब्जेक्ट्स यहां पे इंसर्ट भी कर सकते हो। जैसे मैं यहां पे टेबल इंसर्ट कर लेता हूं। तो इस क्वेश्चन में बोला है कि अगर आपने कोई भी ऑब्जेक्ट इंसर्ट किया है तो आप उसे डिलीट नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा नहीं है। आप यहां से इस टेबल को मींस इस ऑब्जेक्ट को डिलीट भी कर सकते हो। जैसे आप इसे सेलेक्ट करोगे और डिलीट की प्रेस करोगे तो ये देखिए ये वाला ऑब्जेक्ट जो है वो डिलीट हो गया है। तो प्रीमेड स्लाइड लेआउट्स में से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को डिलीट कर सकते हो। तो ये ऑप्शन जो है वो यहां पे फॉल्स दी हुई है, बाकी सारी करेक्ट है। Next question, the selected design template can be applied. तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि डिजाइन टेम्पलेट क्या होता है। तो अगर आप डिजाइन टेम्पलेट को अप्लाई करना चाहते हो तो आप कहां कहां पे अप्लाई कर सकते हो? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, all of above. Means आप करंट स्लाइड पे भी उसे अप्लाई कर सकते हो या ऑल स्लाइड्स पे भी अप्लाई कर सकते हो, या फिर कोई नई प्रेजेंटेशन बनाते हो तो आप उस पे भी डिजाइन टेम्पलेट अप्लाई कर सकते हो। Next question, which of the following statement is not true? तो इसका करेक्ट आंसर है Option A, you can type text directly into a PowerPoint slide but typing in text box is more convenient. यहां पे बोला गया है कि अगर आप पावरपॉइंट स्लाइड में कुछ भी टेक्स्ट एंटर करना चाहते हो तो आप विदाउट टेक्स्ट बॉक्स भी कर सकते हो, लेकिन ज्यादा कन्वीनियंट है कि आप टेक्स्ट बॉक्स में एंट्री करो। लेकिन ये स्टेटमेंट जो है वो ट्रू नहीं है, क्योंकि पावरपॉइंट में आप कुछ भी एंटर करना चाहते हो तो विदाउट टेक्स्ट बॉक्स आप नहीं कर सकते, आपको टेक्स्ट बॉक्स यूज करना ही पड़ेगा। मैं यहां पे इस स्लाइड पे एंटर करता हूं और एक नई स्लाइड आ गई है आपके पास। तो यहां से ये एक आपके सामने टेक्स्ट बॉक्स नजर आ रहा है। मैं यहां पे कुछ भी टाइप कर सकता हूं, लेकिन विदाउट टेक्स्ट बॉक्स, जैसे यहां पे टेक्स्ट बॉक्स नहीं है तो मैं कुछ एंटर करने की कोशिश भी करता हूं तो यहां पे एंटर नहीं होता। मींस पावरपॉइंट प्रेजेंटेशन में विदाउट टेक्स्ट बॉक्स आप कुछ भी एंटर नहीं कर सकते। Next question, to open the existing presentation press. अगर आप कोई भी एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन जो कि आपके कंप्यूटर पे अवेलेबल है उसे ओपन करना चाहते हो तो आप कौन सी शॉर्टकट की यूज करोगे? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, control plus O shortcut key. ये देखिए, जैसे आप control plus O shortcut key use करते हो तो यहां से जो आपने प्रेजेंटेशंस बनाई हैं वो शो हो रही हैं। यहां से आप एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशंस को चूज कर सकते हो। और अगर आप कोई पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन चूज करना चाहते हो, जैसे वो पीसी पे पड़ी है, तो आप वो भी चूज कर सकते हो। जैसे यहां से मैं डेस्कटॉप से एक प्रेजेंटेशन चूज कर लेता हूं, तो ये देखिए, ये एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन आपके सामने ओपन हो गई है with the help of control O shortcut key. आप इस प्रेजेंटेशन को ओपन करने के लिए फाइल मेन्यू पे जाके ओपन ऑप्शन भी यूज करके ऐसा कर सकते हो। Next question, what does apply design template do? तो अप्लाई डिजाइन टेम्पलेट करता क्या है पावरपॉइंट प्रेजेंटेशन में? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, changes the look of slide without changing the content. Design template slide की कंप्लीट लुक को चेंज कर देता है विदाउट चेंजिंग द कंटेंट. तो डिजाइन टेम्पलेट अप्लाई करना मैं आपको बता चुका हूं कि आप डिजाइन टैब पे जाके कोई भी टेम्पलेट चूज कर सकते हो। Next question, which is not the one of view options provided by PowerPoint to look at and modify presentation? तो इन सब व्यू ऑप्शंस में से कौन सी व्यू ऑप्शन जो है वो पावरपॉइंट प्रेजेंटेशन में अवेलेबल नहीं होती? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, फॉर्मेट स्लाइड।
तो ये देखिए, जैसे आप यहां से व्यू टैब पे जाते हो और यहां पे आपके सामने है presentation views, normal, outline view, slide sorter view, notes page view and reading view. और स्लाइड शो को भी हम व्यू में काउंट करते हैं, लेकिन format slide view PowerPoint presentation में अवेलेबल नहीं होता। अब आपके लिए प्रीवियस वीडियो के क्वेश्चन का आंसर, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको बता दूं कि हम MS Word and MS Excel की सीरीज कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने उन सीरीज को नहीं देखा तो यहां पे राइट कॉर्नर में आपके पास एक आई बटन आएगा, आप यहां पे क्लिक करके उन सीरीज को भी देख सकते हो। अब question, which of the cell pointer indicate that you can make selection? तो कौन से सेल पॉइंटर की हेल्प से पता चलता है कि अब आप MS Excel में सिलेक्शन कर सकते हो। ये देखिए, ये आपके सामने है एक एक्सेल की फाइल, और ये देखिए, ये जब मैं माउस किसी भी सेल के ऊपर लेके जा रहा हूं तो ये देखिए आपको एक बिग प्लस साइन नजर आ रहा है। तो इसका मीनिंग होता है कि आप यहां से अब सिलेक्शन कर सकते हो। अब आपके लिए आज का question, if particular workbook have to open each time when Excel started, where that workbook should be placed? तो इन ऑप्शंस में से करेक्ट आंसर चूज करके आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके साथ साथ मैं एक चीज और आपको बता दूं कि स्टूडेंट्स की मोटिवेशन के लिए इस चैनल पे मोटिवेशनल लेक्चर भी अपलोड होते रहते हैं। तो आप राइट कॉर्नर में यहाँ पे एक आई बटन आएगा, उस पर क्लिक करके मोटिवेशनल लेक्चर्स भी देख सकते हो। गवर्नमेंट एग्जाम की प्रेपरेशन के लिए आप student success by JS Dhanju channel को सब्सक्राइब करो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करना मत भूलें। Thank you for watching.